हेलो फ्रेंड्स, welcome है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। मैं विशाल राज आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, आज का वीडियो बड़ा ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, खासकर वो नए क्रिएटर के लिए जो यूट्यूब पे नए हैं और वीडियो अपलोड कर रहे हैं। दोस्तों, हमारे दोस्त वीडियो तो अच्छे से अपलोड करते हैं और अच्छे से एडिट भी कर लेते हैं, सब कुछ अच्छा होता है, लेकिन उनके वीडियो पर अच्छा खासा व्यू नहीं आता है, क्योंकि उनके चैनल के बारे में अथवा उनके वीडियो के बारे में गूगल को पता नहीं होता है। तो इसका कारण है दोस्तों चैनल सेटिंग। तो दोस्तों, आपको चैनल को अच्छे से सेटिंग कर लेना है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यदि हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो इसके लिए सबसे पहले हम मैं आपको अपने मोबाइल के स्क्रीन पे लेकर जाता हूँ। दोस्तों, आपको क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और क्रोम ब्राउज़र को ओपन करने के बाद अपने यूट्यूब चैनल को अपने क्रोम ब्राउज़र में ही ओपन कर लेना है। उसके बाद दोस्तों, आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस ओपन होकर आएगा। आपको ऊपर थ्री डॉट दिखेगा, इस पर क्लिक कर लेना है और मोबाइल को डेस्कटॉप साइट पे कर लेना है। तो यहाँ डेस्कटॉप नीचे लिखा हुआ आ रहा है, इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से पेज ओपन होकर आएगा, इस तरह से। अब ऊपर में आपको अपने चैनल का लोगो दिखेगा, इस पर क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से पेज ओपन होकर आएगा। ऊपर लिखा रहेगा your channel, इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों, ऊपर आपको ब्लू कलर में कस्टमाइज चैनल दिख रहा है, लिखा हुआ आ रहा है, इस पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों, ये आपको You Tube Studio में लेकर आएगा। थोड़ा देर वेट करना है और आपके सामने कुछ अलग पेज ओपन आएगा। दोस्तों, समय लग रहा है, नेटवर्क बहुत स्लो है, लेकिन कोई बात नहीं, हम वो आपको एक एक पॉइंट बताएंगे। दोस्तों, ये रहा You Tube Studio में आपका चैनल खुल के आ गया कुछ इस तरह से। तो इसमें दोस्तों आपको बहुत सारी सेटिंग देखने को मिलेगा। लेआउट में कुछ खास नहीं, इसको छोड़ देना है। यहाँ ब्रांडिंग में क्लिक करना है। ब्रांडिंग में आपको अपने चैनल का लोगो सेट करना होगा। यहाँ दिख रहा है पिक्चर, इस पे अपने चैनल का लोगो अपलोड करना है, या तो आप अपना खुद का इमेज अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद दूसरे नंबर पे आना है। दूसरे नंबर पे बैनर इमेज, इस पे आपको एक अच्छा सा अपने यूट्यूब का बैनर बना लेना है और इस पे अपलोड कर देना है। तो दोस्तों यदि आप बैनर बनाना जानते हैं तो अच्छी बात है, अगर आप बैनर बनाना नहीं जानते तो इसके बारे में भी वीडियो हम डाल देंगे। उसके बाद दोस्तों नीचे की तरफ वीडियो वाटरमार्क लिखा आएगा, इस पर आपको अपने चैनल का लोगो अपलोड कर देना है, जिससे आप जब भी वीडियो अपलोड करें तो आपके चैनल का लोगो दिखे और आपका वाटरमार्क दिखे। तो दोस्तों ये रहा ब्रांडिंग सिटी। इसके बाद बेसिक इन्फॉर्मेशन पे क्लिक करना है। इसमें आप देख सकते हैं हमने आपको दिखाने के लिए एग्जाम्पल के तौर पे अपने चैनल का नाम डाला है। उसके बाद ये हैंडल लिख के आ रहा है, इस पे जो है चैनल का हैंडल होता है, इसको आप जब चैनल क्रिएट करते हैं तो आपको ये मिल जाता है ऑटोमेटिक इस पर, और आपको कुछ नहीं करना। उसके बाद दोस्तों यहाँ ऐड लैंग्वेज लिखा आ रहा है, इस पर क्लिक करके आपको अपनी भाषा सेलेक्ट करना है। तो आपको अपनी भाषा अच्छे से सेलेक्ट कर लेना है। यदि आप इंडिया से हैं तो हिंदी सेलेक्ट कर लेना है, और यदि अदर कंट्री से हैं तो दूसरा कंट्री सेलेक्ट करना है। उसके बाद डन कर देना है। उसके बाद दोस्तों नीचे दिख रहा है आपके चैनल का यूआरएल, इसमें आपको कुछ नहीं करना है, इसको छोड़ देना है। और उसके नीचे लिंक, इस पे आप अपने मीडिया का लिंक डाल सकते हैं, जैसे आप ट्विटर का लिंक डाल सकते हैं, फेसबुक का लिंक डाल सकते हैं, या तो आप इंस्टाग्राम का लिंक डाल सकते हैं। उसके बाद कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन में आप चाहें तो अपने ईमेल डाल सकते हैं, नहीं तो इसको छोड़ सकते हैं। उसके बाद दोस्तों इसको छोड़ देना है और स्क्रॉल करके नीचे आना है। नीचे आपको सेटिंग का आइकन दिख रहा है, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ अलग तरह से पेज ओपन होकर आएगा। दोस्तों कुछ इस तरह से यहाँ पहला नंबर है जनरल। जनरल में आपको अपने कंट्री को सिलेक्ट करना है कुछ इस तरह से। ये बोल रहा है कि आप अपना पैसा किस रूप में लेना चाहते हैं, इंडियन रुपीज़ में लेना चाहते हैं या आप डॉलर में लेना चाहते हैं। तो हम इंडिया से हम इंडियन रुपीज़ सेलेक्ट कर लिए हैं। उसके बाद दोस्तों इसको छोड़ देना है। उसके बाद आपको नीचे चैनल पे क्लिक करना है। चैनल पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस देखने को मिलेगा। ऊपर आपको कंट्री सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको कीवर्ड, अच्छा सा कीवर्ड चुन के पहले नोटबुक पे लिख लेना है और कुछ इस तरह से कीवर्ड डालना है।
कीवर्ड में आप जिस टॉपिक पे वीडियो, पहले तो आप अपने चैनल का नाम डालेंगे, उसके बाद आप जिस टॉपिक पे वीडियो बना रहे हैं उसको डालें। जैसे हमने डाला है Hindi songs, Hindi songs in Hindi, Hindi superhit song, superhit song, मतलब आपको इसी तरह से बहुत सारे कीवर्ड डालने होते हैं। और कीवर्ड आपका 500 वर्ड से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, नहीं तो ये सेव नहीं होगा। उसके बाद दोस्तों दूसरे नंबर पे है आपका एडवांस सेटिंग, इस पर क्लिक करना है। एडवांस सेटिंग में स्क्रॉल करके आप नीचे जाएंगे तो यहाँ आपको दूसरे नंबर पे क्लिक करके रखना है। यहाँ पे आपको अपना वीडियो हर किसी को दिखाना है तो दूसरे नंबर पे क्लिक करना है, या आप वीडियो बच्चों के लिए बना रहे हैं तो ऊपर वालों को क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ नीचे आपको कुछ भी नहीं करना है, इसको सेव कर देना है। यहाँ क्लोज के बाद सेव आ रहा है, इस पर सेव कर देना है। उसके बाद दोस्तों तीसरा नंबर फ्यूचर एलिजिबिलिटी पे जाना है। यहाँ आप देख सकते हैं पहला नंबर है स्टैंडर्ड फीचर, ये ग्रीन होके इनेबल है। दूसरा नंबर है इंटरमीडिएट फीचर, ये भी इनेबल है। तीसरा नंबर एडवांस फीचर आपको कुछ इस तरह से दिख रहा है, इसको भी इनेबल करना होगा, तो इसके लिए यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों नीचे आना है, आपको यहाँ एक्सेस फीचर पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद थोड़ा देर वेट करना है और आपके सामने कुछ पेज ओपन होकर आएगा। वेरिफिकेशन फ़ोन, इस पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों ये मैं पहले ही कर चुका हूँ। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों ये आपका बैक हो गया। फिर से मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। नेटवर्क बहुत ही स्लो है दोस्तों, थोड़ा समय लग रहा है। इस पर क्लिक करना है और आपको यहाँ पहले नंबर पे यूज वेरी वीडियो वेरिफिकेशन इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद नेक्स्ट कर देना है। उसके बाद गेट जीमेल, इसको भी क्लिक करके रखना है और आपके मोबाइल पे उसके बाद फिर दोस्तों डन कर देना। उसके बाद दोस्तों आपके मोबाइल पे एक एसएमएस जाएगा, उसके बाद ये आपका जो है इनेबल हो जाएगा, ये भी ग्रीन कलर का हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों दूस तीसरे नंबर पे आपको जाना है अपलोड डिफ़ॉल्ट पे। इस पे आपको इसी तरह से आपके चैनल का टाइटल डालना है। उसके बाद चैनल डिस्क्रिप्शन में कुछ इस तरह से लिखना है जैसे हम लिख के रखे हैं, लेकिन हम ये एग्जाम्पल के तौर पे आपको दिखाने के लिए इससे बड़ा आपको लिखना है। आपको अपने चैनल के बारे में किस टॉपिक पे वीडियो बना रहे हैं इसके बारे में डालना है। उसके बाद विजिबिलिटी में आपको पब्लिक सेलेक्ट करके रखना है। उसके बाद दोस्तों सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है ये टैग। टैग दोस्तों आपको अच्छे से डालना होता है, जैसे कि मैं डाल रखा हूँ। टैग्स में आपको अपने चैनल का पहले नेम डालना है, उसके बाद फिर से चैनल का नेम डालना है कुछ, जैसे कि मैं डालना हूँ पहले TecnicalStar DDSGM, फिर technical star GM, technical GM star. इसी तरह से आपको दो तीन टैग डालना है ताकि आपका चैनल किसी भी नाम से ऑडियंस सर्च मारे तो आपका चैनल तुरंत आप पहले फ्रंट पे दिखे। उसके बाद दोस्तों इसको भी सेव कर देना है। यहाँ सेव का दिख रहा है, यहाँ पे क्लिक करके सेव कर देना है। और उसके बाद आपको यहाँ एडवांस सेटिंग में जाना है। एडवांस सेटिंग में आपको अपना लैंग्वेज सेलेक्ट करना है। तो जैसे मैं हिंदी सेलेक्ट करके रखा हूँ, आपको ऐसे सेलेक्ट करना है। उसके बाद डिस्क्रिप्शन का लैंग्वेज भी हिंदी कर लेना है। उसके बाद अलाउ ऑल कमेंट पे टिक मार देना है। उसके बाद दोस्तों इसको भी सेव कर दे। एक काम और करना है आपको, आपको टॉपिक सेलेक्ट करके रखना है। जैसे मैं टेक संबंधी वीडियो बना रहा हूँ तो मैं साइंस टेक्नोलॉजी सेलेक्ट करके रखा हूँ। आप गाना डाल रहे हैं या म्यूजिक डाल रहे हैं तो म्यूजिक को सेलेक्ट करना है। एस टी डी संबंधी डाल रहे हैं वीडियो तो एजुकेशन डालना है, या आप कॉमेडी वीडियो डाल रहे हैं तो कॉमेडी सेलेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों हमने ऑलरेडी जो है साइंस टेक्नोलॉजी सेलेक्ट करके रखा है। उसके बाद दोस्तों इतना करने के बाद आपको सेव कर देना है। अब आपको परमिशन पे आना है। परमिशन में आपको कुछ भी नहीं करना है, इसको छोड़ देना है। उसके बाद दोस्तों कम्युनिटी, कम्युनिटी पे क्लिक करना है। ये पहला ऑटोमेटिक फिल्टर, ऑटोमेटेड फिल्टर में आपको कुछ भी नहीं करना है। ये जब लाइव होना है तब इसकी सेटिंग की जाती है, इसको छोड़ देना है। उसके बाद दोस्तों डिफ़ॉल्ट पे सेटिंग करना है, दूसरा नंबर, इस पे अलाउ आर कमेंट पे जो है टिक मार के रखना है। उसके बाद इसको भी सेव कर देना है।
उसके बाद दोस्तों ये एग्रीमेंट, इसमें आपको कुछ भी नहीं करना है, इसको छोड़ देना है। तो दोस्तों ये रहा चैनल की सेटिंग। अब वीडियो की सेटिंग कैसे की जाती है, वीडियो में टाइटल डिस्क्रिप्शन कैसे डाला जाता है, इसके बारे में मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। तो यहाँ कंटेंट, ये जो है यूट्यूब के आइकन जैसा दिख रहा है आपको, दूसरे नंबर पे इस पर क्लिक कर देना है। कंटेंट पे आप जितना वीडियो डाले हैं कुछ इस तरह से ओपन होकर आएगा। उसके बाद दोस्तों अपने वीडियो पे क्लिक करना है। वीडियो पे क्लिक करने के बाद ये पेंसिल जैसा आइकन दिख रहा है आपको, इस पे क्लिक करेंगे और फिर आपके सामने कुछ इस तरह से पेज ओपन होकर आएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ टाइटल डालना है, वीडियो की टाइटल, आप कैसा वीडियो बना रहे हैं, आप गाने का वीडियो बना रहे हैं तो आपको इस तरह से टाइटल डाल देना है, जैसे मैंने डाल रखा है। उसके बाद वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में भी कुछ इस तरह से टाइटल को कॉपी करना है और पहले नंबर पे जो है टाइटल को यहाँ पे सेव पेस्ट कर देना है और फिर अलग से कीवर्ड डालना है कुछ इस तरह से, जैसे मैं डाल रखा हूँ हिंदी सॉन्ग्स, उसके बाद हैशटैग लगाया है, फिर कीवर्ड दे डाला है। कुछ इस तरह से आपको अच्छे से कीवर्ड डालना है और आपको इससे बड़ा डालना है। मैं आपको एग्जाम्पल के तौर यहाँ पे आपको पाँच हज़ार वर्ड से के लगभग डाल सकते हैं। आपको चार हज़ार वर्ड रहेगा तो भी चलेगा, लेकिन टाइटल में अच्छे से आपको बहुत सारे कीवर्ड डालने होते हैं नीचे। उसके बाद दोस्तों इसको सेव कर देना है और आप अच्छे से टाइटल डालना जान गए कि डिस्क्रिप्शन डालना जान गए। अब आती है बारी प्लेलिस्ट की। उसके बाद वीडियो प्ले प्लेलिस्ट बनाना, वीडियो की प्लेलिस्ट बनाना बहुत ही ज़रूरी होता है दोस्तों। आप भी प्लेलिस्ट बना लीजिएगा, वीडियो डाउनलोड करते ही आपको प्लेलिस्ट में ऐड कर देना है ताकि आपकी अलग-अलग वीडियो अलग-अलग प्लेलिस्ट में दिखे। उसके बाद दोस्तों नीचे आना है। नीचे आप देखेंगे तो आपको यहाँ कुछ इस तरह से दिखने को मिलेगा। आपको दूसरे नंबर पे टिक मार के रखना है। यदि आप अपना वीडियो सबको दिखाना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपका वीडियो बच्चे भी देखें और बड़े भी देखें, तो दूसरे नंबर पे क्लिक करना है। और यदि आप बच्चों के लिए वीडियो बना रहे हैं तो ऊपर वाले को सेलेक्ट करना है। उसके बाद दोस्तों शो मोर पे क्लिक करना है। शो मोर पे आपको कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा। यहाँ आपको नीचे जो है allow automatic chapter and key moment, इसको टिक मार के रखना है।
और उसके बाद नीचे टैग, नीचे टैग्स डालने हैं आपको अच्छे अच्छे। पहले आपको अपने चैनल का नाम डालना है और फिर जिस टॉपिक पे वीडियो बना रहे हैं वो डालना है, कुछ इस तरह से। तो दोस्तों ये टैग वाली बात होगा। और नीचे आपको वीडियो का लैंग्वेज सेलेक्ट करना है। जैसे मैं हिंदी में वीडियो बना रहा हूँ तो हिंदी सेलेक्ट करके रखा हूँ और इसकी टाइटल क्या होनी चाहिए हिंदी मैंने सेलेक्ट करके रखा है। और यहाँ नीचे आपको वीडियो रिकॉर्डिंग डेट, मैंने आप किस डेट में वीडियो रिकॉर्ड किया था वो डेट सेलेक्ट करके रखना है। उसके बाद दोस्तों आपको कैटेगरी सेलेक्ट करना है। हमने म्यूजिक संबंधी कैटेगरी सेलेक्ट, म्यूजिक संबंधी वीडियो डाल रखा है तो म्यूजिक सेलेक्ट करके रखा है। यदि आप और कोई कैटेगरी एजुकेशन संबंधी वीडियो डाल रहे हैं तो एजुकेशन, या आप कॉमेडी वीडियो डाल रहे हैं तो कॉमेडी को सेलेक्ट करके रखना है। तो दोस्तों इतना सारा करने के बाद आपको सेव कर देना है, नीचे आना है और यहाँ पे पब्लिक दिख रहा है, सेव दिख रहा है, ऊपर ऊपर जाएंगे, यहाँ पे सेव कर देना है आपको। तो दोस्तों ये रहा चैनल सेटिंग का ये वीडियो में I hope आप अच्छे से समझ गए होंगे कि चैनल किस तरह से सेटिंग किया जाता है। यदि हमारा वीडियो अच्छा लगा तो हमारे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। तो दोस्तों अगले वीडियो में हम एक नए चैप्टर के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए धन्यवाद।